दोस्तों, इस युग में महिलाएं हर मामले में पुरुषों की बराबरी कर रही हैं, चाहे खेल हो या शिक्षा, महिलाओं ने पुरुषों के बराबर अपना स्थान बना लिया है। इतना ही नहीं, महिलाओं का एक वर्ग तो पुरुषों के ऊपर अत्याचार करने से भी पीछे नहीं है। जिस प्रकार हर पाप की एक सजा निर्धारित की गई है, उसी प्रकार हर सजा को भोगने के लिए अलग-अलग नर्क भी बनाए गए हैं। गरुड़ पुराण में श्री हरि विष्णु ने 21 प्रकार के घोर नरकों का वर्णन किया है। इस वीडियो में आप जानेंगे कि अगर कोई पत्नी अपने पति पर अत्याचार करती है तो मृत्यु के बाद उसे किस नरक में क्या-क्या सजाएं मिलती हैं। पति पर हाथ उठाने वाली पत्नियों को तमिस्रम जैसे घोर नरक में कितने सालों तक किन-किन कष्टों को भोगना पड़ता है। उन पत्नियों का क्या होता है जो दूसरे पुरुषों के साथ संबंध रखती हैं। झूठी और धोखेबाज पत्नियां अगले जन्म में किस योनि में जन्म लेती हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है कि हमारे चैनल वैदिक ज्ञान संगम को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय श्री नारायण लिखकर परमात्मा को अपना आभार व्यक्त करें। दोस्तों, हम जिस मृत्यु लोक में रहते हैं वहां किसी को प्रताड़ित करना बहुत बड़ा अपराध है। फिर भी कुछ लोग जानबूझकर अपराध करते हैं। ज्यादातर शादी के बाद पुरुष ही अपनी पत्नियों पर तरह-तरह के अत्याचार करते हैं। उन लोगों को न सिर्फ मृत्युलोक में बल्कि नर्क में भी बहुत कठोर दंड दिया जाता है। हम जिस समाज में रहते हैं वह पुरुष प्रधान है। यही कारण है कि समाज में महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों को अधिक अधिकार और शक्ति प्राप्त है। लेकिन पुरुष इन अधिकारों का दुरुपयोग कर महिलाओं पर अत्याचार ना करें, इसलिए समाज ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए कई नियम बनाए हैं। परंतु हर मामले में पुरुष ही दोषी नहीं होते। कभी-कभी शादी के बाद महिलाएं भी पुरुषों पर अत्याचार करती हैं, उन्हें प्रताड़ित करती हैं। बात-बात पर झूठ बोलना, चुगली करना, पति को धोखा देना इत्यादि कर्मों का हिसाब अगर धरती पर न भी मिले तो नर्क में इनका हिसाब अच्छे से होता है और उन्हें हर छोटे बड़े पाप की सजा मिलती है। दोस्तों, हिंदू धर्म शास्त्रों में स्त्रियों की सुंदरता एवं गुणों का वर्णन विस्तार पूर्वक किया गया है। शास्त्र कहते हैं कि वे सौम्य, सभ्य और परिवार का भरण पोषण करने वाली होती हैं, जो अपने पति के लाभ और समृद्धि की कामना करती हैं और हर परिस्थिति में अपने पति के सुख दुख में उसके साथ रहती हैं। लेकिन इस कलयुग में जैसे जैसे मानवीय अत्याचार बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे महिलाओं में भी बदलाव आ गया है। कुछ महिलाएं अपने स्वार्थ के लिए अत्याचारी बन गई हैं। उन्हें अब अपने परिवार की भी परवाह नहीं है। वह अपने पति की बात नहीं सुनती और उसका अपमान करती हैं, अपने बड़ों का सम्मान नहीं करती, ना ही किसी धर्म का पालन करती हैं। कभी-कभी तो पति को मारने, पीटने और हत्या करने का पाप भी कर बैठती है।
महिलाओं के इन सभी बुरे स्वभावों के कारण पति को अपने शादी के फैसले पर संदेह होने लगता है और वह सोचने लगता है कि उसने किस अशुभ समय में ऐसी स्त्री से विवाह किया था। यदि आप अपनी पत्नी के अत्याचार से पीड़ित पति हैं या आप किसी पीड़ित पति को जानते हैं तो आप अच्छे से समझ पाएंगे कि यह कोई साधारण समस्या नहीं है। दोस्तों, हम में से बहुत से लोग सोच भी नहीं सकते कि पुरुषों के साथ भी अन्याय होता है। हमारे समाज में महिलाओं को पुरुषों के समान अधिकार देने की बात की जाती है, लेकिन न्याय के समय महिला पक्ष को वरीयता दी जाती है। लेकिन नर्क में ऐसा नहीं है। वहां लिंग, अमीर गरीब, जाति धर्म कुछ भी नहीं देखा जाता। वहां सिर्फ लोगों को उनके कर्मों के आधार पर ही अलग अलग श्रेणियों में बांटा जाता है। इसका उल्लेख गरुड़ पुराण में भी मिलता है। एक दिन पक्षीराज गरुड़ ने श्री नारायण से कहा कि हे प्रभु, आपने हर प्रकार के पाप कर्मों का स्पष्ट वर्णन किया है कि जब पुरुष स्त्री पर अत्याचार करता है तो नर्क में उसे क्या क्या सजाएं मिलती हैं, परंतु कलयुग में जब स्त्रियां अपने पति पर अत्याचार करेंगी तो क्या उनके लिए भी नर्क में कोई सजा तय की गई है, या फिर यह संभव ही नहीं कि कोई भी पत्नी अत्याचारी हो? श्री हरि विष्णु ने गरुड़ के प्रश्न के उत्तर में कहा, हे गरुड़, कलयुग एक ऐसा युग है जहां कुछ भी संभव है। यहां पापों की कोई सीमा नहीं होगी। हर युग में पत्नी पतिव्रता होती थी, परंतु इस युग में पत्नी का एक और ही रूप देखने को मिलेगा। ऐसी बहुत सी घटनाएं घटेंगी, जैसे पत्नी का अपने पति को झूठे आरोप में फंसाना, अपने पति को धोखा देना, धन के लिए अपने पति का इस्तेमाल करना, धन खत्म हो जाने पर उसे छोड़ देना, अपने प्रेमी के साथ मिलकर अपने पति को धोखा देना इत्यादि। इन पापों के परिणामों से अनजान पत्नियां ये सभी पाप करती तो हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं होता कि उनका हिसाब चाहे धरती पर ना भी हो, किंतु नर्क में उन्हें हर गलत कर्मों का हिसाब देना ही होगा। गरुड़ पुराण के अनुसार अगर कोई पत्नी अपने स्वार्थवश पैसों के लिए किसी पुरुष से शादी करती है और फिजूल खर्ची करके वह अपने पति को लूटती रहती है, ऐसी पत्नियां जो पति के साथ तब तक रहती हैं जब तक कि धन का उपभोग कर सकें, ऐसी पत्नियों को मृत्यु के बाद तमिस्रम नामक नर्क में भयानक सजाएं दी जाती हैं। ऐसी पत्नियों को मृत्यु के बाद यमदूत रस्सी से बांधकर घसीटते हुए उनको नर्क ले जाते हैं और वहां लोहे की गर्म सलाखों से पीटते हैं। उन्हें बहुत मारा जाता है जब तक कि उनके मुंह से खून ना निकलने लगे और वे बेहोश ना हो जाएं। जब उन्हें होश आता है तो उन्हें फिर से मार मार कर अधमरा कर दिया जाता है। कभी कभी यह भी देखने को मिलता है कि कोई पत्नी पति पर दहेज का झूठा आरोप लगाती है या फिर आर्थिक स्थिति खराब होने पर वह अपने पति को छोड़ देती है।
ऐसे पापी पत्नी को कई जन्मों तक चक्रवाक पक्षी बनकर ही भ्रमण करना पड़ता है और वह किसी और रूप में जन्म नहीं ले पाती। जब तक उसे अपने पाप कर्मों का अनुभव नहीं हो जाता, तब तक उसे मुक्ति नहीं मिलती। दोस्तों, आपने बलात्कार जैसे जघन्य अपराधों के बारे में सुना है। इसमें सिर्फ लड़कियां ही पीड़ित नहीं होती, कई बार पुरुष भी इस अपराध का शिकार होते हैं। जो स्त्री किसी पुरुष को उसकी अनुमति के बिना छूती है या उसे अपने शारीरिक मोह में छल से फंसाती है, उसे नर्क में मूत्र, रक्त, बलगम, जहरीले कीड़ों और जानवरों के बीच कई सालों तक सजा भुगतने के लिए छोड़ दिया जाता है। ऐसी स्थिति में पड़कर पापी आत्माएं बहुत कष्ट पाती हैं और मुक्ति के लिए बार बार यमदूतों से प्रार्थना करती हैं, लेकिन यमदूत उन्हें उनके कर्मों की याद दिलाते हुए असहनीय कष्ट देते रहते हैं। दोस्तों, बड़ों की तुलना भगवान से की जाती है। उनका अपमान का अर्थ है भगवान का अपमान करना। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि जो पत्नी अपने पति का या अपने बड़े बुजुर्गों का अपमान करती हैं, उन्हें नीचा दिखाती हैं या फिर उन्हें मारती हैं, ऐसी पत्नियों को नर्क की आग में झोंक दिया जाता है और ऐसा तब तक किया जाता है जब तक उनकी खाल शरीर से अलग ना हो जाए। दोस्तों, अपने साथी को धोखा देने वाले मनुष्यों को नर्क में ऐसी सजाएं दी जाती हैं जिसका अगर उन्हें थोड़ा सा भी ज्ञान हो जाए तो वे अगले जन्म में ऐसा करने से बचेंगे। हमारे शास्त्रों के अनुसार जो पत्नी किसी दूसरे पुरुष से संबंध रखती है उसे नर्क में जानवर माना जाता है। उसे मलमूत्र से भरे एक अंधेरे कुएं में लंबे समय के लिए डाल दिया जाता है। जीवित रहने के लिए उसे वहीं सब खाकर घनघोर अंधेरे में बंद रहना पड़ता है। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि जो लोग अपनी इच्छा की पूर्ति के लिए निर्दोष की हत्या करते हैं, यह कार्य महापाप माना जाता है। ऐसी पत्नियां जो अपने स्वार्थ के लिए प्रेमी के साथ मिलकर अपने पति को मार डालती हैं, उन्हें इसी जीवन में और मरने के बाद नर्क में अनगिनत दुखों का सामना करना पड़ता है। केवल हत्या करने वाली पत्नी को ही नहीं, बल्कि ऐसे काम में मदद करने वाले प्रेमी को भी मरने के बाद हजारों कुत्तों से कटवाया जाता है। कई वर्षों तक गर्म रेत में चलाया जाता है। इतना ही नहीं, इसके पश्चात उसे गर्म लोहे से बांध दिया जाता है और हाथ पैरों पर लोहे की कील ठोक दी जाती है। हिंदू धर्मशास्त्रों के अनुसार पृथ्वी पर जन्म लेने वाले हर प्राणी को तन, मन और वचन से किए गए बुरे कर्मों का फल भोगना पड़ता है। कुछ पाप महापाप माने जाते हैं जिन्हें करने से नर्क में भयंकर सजाएं भोगनी पड़ती है।
इन्हीं महापापों में एक है व्यभिचार। व्यभिचार का अर्थ है विवाहित व्यक्तियों का किसी दूसरे व्यक्ति के साथ शारीरिक संबंध बनाना। इस कलयुग में शादीशुदा व्यक्तियों के नाजायज संबंध होना सामान्य होता जा रहा है। आपने भी कभी ना कभी ऐसे अपराध अपने आसपास देखे या सुने होंगे। आजकल नाजायज संबंध बनाने में केवल पुरुष ही नहीं बल्कि स्त्रियां भी आगे हो गई हैं। स्त्रियां आखिर ऐसा करती क्यों हैं? इसका उत्तर पाने के लिए हमने हिंदू धर्म ग्रंथों और वर्तमान परिवेश का आकलन किया और हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि महिलाओं द्वारा व्यभिचार करने के मुख्य दो कारण हैं। वो दो कारण कौन से हैं वह भी आप इस वीडियो में आगे जानेंगे। धर्मशास्त्रों में व्यभिचार को महापाप की श्रेणी में रखा गया है। गरुड़ पुराण के अनुसार इस पाप का कोई प्रायश्चित नहीं है। जो महिलाएं ऐसे पाप करती हैं उनकी आत्मा को परिणाम भुगतने के लिए विभिन्न प्रकार के नरकों में ले जाया जाता है और वहां उन्हें दिल दहलाने वाली सजाएं दी जाती हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गरुड़ पुराण के अनुसार धोखेबाज पत्नी को नरक में क्या-क्या सजाएं मिलती हैं। मनुस्मृति, नारद पुराण जैसे ग्रंथों में धोखेबाज और चरित्रहीन महिलाओं के बारे में क्या लिखा है और क्या व्यभिचारी स्त्रियों के बच्चे अपने माता-पिता के पापों का अंश भुगतते हैं, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। दोस्तों, नारद पुराण में व्यभिचारी स्त्रियों के बारे में क्या कहा गया है, आइए पहले वह आपको बताते हैं। उसके बाद गरुड़ पुराण में इस विषय में क्या लिखा है उसे भी विस्तार से जानेंगे। नारद पुराण के अनुसार कई मनुष्य अपनी वासना पर नियंत्रण नहीं रख पाते और सुंदरता के आकर्षण में फंसकर परस्त्री या परपुरुष के साथ संबंध बना लेते हैं। केवल सामान्य मनुष्य ही नहीं बल्कि बुद्धिमान व्यक्ति, सिद्ध ऋषि मुनि और यहां तक कि देवता भी इस जाल में फंस जाते हैं। इसलिए इस महापाप को नियंत्रित करने के लिए भगवान ने कुछ नियम बनाए हैं और इसकी सजा भी तय की है। नारद पुराण में लिखा है कि जो पत्नी अपने पति को धोखा देकर दूसरे पुरुष से संबंध बनाती है उसे मृत्यु के बाद नर्क में इस महापाप का ऐसा दंड मिलता है जिसे सुनकर परलोक भी कांप उठेंगे। नारद पुराण में एक प्रसंग का वर्णन मिलता है जिसके अनुसार एक बार धर्मराज और भगवान राम के पूर्वज भागीरथ के बीच लोक और परलोक के बारे में चर्चा हो रही थी। तब भगीरथ जी ने धर्मराज से पूछा कि अपने पति को धोखा देने वाली स्त्रियों को यमलोक में किस प्रकार दंड मिलता है। इस प्रश्न के उत्तर में धर्मराज ने बताया कि यमलोक में उन महिलाओं के लिए बहुत दर्दनाक सजाएं होती हैं जो खुद को वासना से रोक नहीं पाती और दूसरे पुरुषों की ओर आकर्षित होकर उनके साथ संबंध बनाती हैं। ऐसी स्त्रियां मरने के बाद यमलोक में भी उसी पुरुष को देखती हैं जिसके साथ संभोग की इच्छा से उसने व्यभिचार किया था, परंतु वह पापिनी स्त्री उसे देखकर उसके पास नहीं जाना चाहती, क्योंकि इस पुरुष का शरीर गर्म पिघले लोहे के समान होता है और वह पापिनी स्त्री को पकड़ने के लिए दौड़ता है।
यह देखकर पापिनी स्त्री भागती है, लेकिन लोहे का दहकता पुरुष स्त्री को जबरदस्ती अपने आलिंगन में लेकर उसे उसी प्रकार व्यवहार करता है जैसा वह अपने प्रेमी से चाहती थी। इससे उस स्त्री का पूरा शरीर जल जाता है और उसे भयंकर पीड़ा होती है। फिर उसे एक एक करके अलग अलग नरकों में ले जाया जाता है और उस पापी स्त्री को युगों युगों तक उन नरकों में अपने पापों की सजा भुगतनी पड़ती है। जो स्त्री अपने पति को धोखा देकर एक नहीं बल्कि कई अन्य पुरुषों के साथ संबंध बनाती है, उसके लिए यमलोक में कड़ी सजा का प्रावधान है। व्यभिचारिणी स्त्रियों को देखकर यमराज क्रोधित हो जाते हैं और उन्हें प्राणघातक दंड देकर नरक में भेज देते हैं। वहां महिला को बहुत पीटा जाता है, लेकिन यमदूत उस पर थोड़ा सा भी रहम नहीं करते। फिर उसे जलते हुए लोहे के खंभों का आलिंगन करवाया जाता है। लेकिन यमराज की सजा यहीं खत्म नहीं होती। इसके बाद इन स्त्रियों को नमक वाले पानी से नहलाया जाता है। चोट पर नमक पड़ने से वे बहुत छटपटाती हैं और अंत में यमदूतों द्वारा यही पानी उन्हें पिलाया भी जाता है। इसके बाद उन्हें अलग अलग नरकों में ले जाया जाता है, जहां युगों युगों तक वो अपने पापों का फल भोगती हैं। नरकों में यातनाएं सहने के बाद धरती पर उन्हें जानवरों के रूप में पुनर्जन्म मिलता है, लेकिन इन व्यभिचारी स्त्रियों को पशु योनि में भी निम्न योनि प्राप्त होती है। आइए अब बात करते हैं गरुड़ पुराण की। दोस्तों, गरुड़ पुराण पुरुषों और महिलाओं के बीच शारीरिक संबंधों के विषय में बहुत कुछ बताता है। इसमें कुंवारी या कम उम्र की लड़की के साथ संबंध बनाने के लिए अलग सजा का प्रावधान है और शादीशुदा महिलाओं के साथ अलग। गरुड़ पुराण के अनुसार जो महिला अपने पति को छोड़कर किसी अन्य पुरुष के साथ संबंध बनाती है तो उसे यमलोक में आग से धधकते लोहे से बांध दिया जाता है। इस सजा की अवधि व्यक्ति के कर्म पर निर्भर करती है। साथ ही पाप की सजा पूरी होने पर उस स्त्री को चमगादड़, दो मुंह वाला सांप या फिर छिपकली के रूप में जन्म लेना पड़ता है। जो महिलाएं अपने पति को धोखा देने के अलावा पीठ पीछे उसको अपशब्द कहती हैं, गालियां देती हैं, यमदूत ऐसी महिलाओं को कड़ाही में डालकर खौलते हुए गर्म तेल से तलते हैं। जो महिलाएं एक ही समय में कई पुरुषों के साथ संबंध रखती हैं और उन्हें बेवकूफ बनाकर पैसे लेती हैं, ऐसी स्त्रियों को नर्क में सांपों से भरे गड्ढे में डालकर मारा जाता है। जहरीले सांपों के काटने से उन्हें बहुत कष्ट होता है और जब नर्क की सजा खत्म हो जाती है तो उनका अगला जन्म सुअर की योनि में होता है। धर्म ग्रंथों के अनुसार संबंध बनाने के लिए न केवल महिला बल्कि उसके प्रेमी को भी पाप में बराबर का भागीदार माना जाता है और उन दोनों की आत्माओं को दहकते लोहे के खंभों से आलिंगन करवाया जाता है। इस लौह अग्नि में जलती हुई आत्माएं उन क्षणों को याद करके रोती हैं जब उनके बीच पापपूर्ण शारीरिक संबंध बने थे और अपने अपराध को याद कर खुद को दोषी मानकर विलाप करती हैं कि उन्होंने अपने पति को धोखा देकर दूसरे पुरुष के साथ संबंध क्यों बनाए।
दोस्तों, इस विषय पर मनुस्मृति में लिखा है कि जब कोई स्त्री किसी गैर पुरुष के साथ शारीरिक संबंध बनाती है तो उस महिला के शरीर में कई तरह के दोष पैदा हो जाते हैं, जिससे उन महिलाओं का शरीर विकृत होने लगता है। धर्म की दृष्टि से तो स्त्री और पुरुष दोनों के लिए ही व्यभिचार एक समान पाप है, परंतु शारीरिक दृष्टि से स्त्रियों के लिए वह और भी बुरा होता है। व्यभिचारिणी स्त्रियां सरल स्वभाव की नहीं रहती। उनमें चिड़चिड़ापन, अस्थिरता, आवेश, बेचैनी, झूठ, कपट, असंतोष आदि दुर्गुणों की मात्रा बढ़ जाती है। इसके अलावा सिर दर्द, बदन दर्द, सूखापन, प्यास, अनिद्रा, थकान, बुरे सपने आना, सांसों की दुर्गंध जैसी शारीरिक बीमारियां भी हो पैदा हो जाती हैं। जो महिलाएं अपने पति को धोखा देती हैं और दूसरे पुरुषों के साथ संबंध रखती हैं, उनकी संगति इतनी हानिकारक बताई गई है कि उन महिलाओं के प्रेमियों को भी इसके परिणाम स्वरूप नर्क की यातनाएं भोगनी पड़ती हैं। दोस्तों, स्त्रियां व्यभिचार क्यों करती हैं? इसके प्रमुख दो कारण समझ आते हैं। पहला कारण उनकी वासना है, जो किसी कारणवश पूरी नहीं हो पाती। इस वासना को वह नियंत्रित भी नहीं कर पाती और परपुरुष के साथ संबंध बनाने के लिए आगे बढ़ जाती हैं। दूसरा कारण है प्रेम और सम्मान की कमी। अक्सर देखा जाता है कि महिलाओं को उनके घर में ना ही उचित सम्मान दिया जाता है और ना ही प्रेम, जिस कारण से जब ऐसा प्रेम और सम्मान घर के बाहर किसी अन्य व्यक्ति से मिलता है तो वो उसकी तरफ प्रेरित होती चली जाती है। इसलिए स्त्रियों को उचित सम्मान और प्रेम देना ही चाहिए। दोस्तों, अब हम इस प्रश्न का उत्तर देंगे कि क्या व्यभिचारी स्त्रियों के बच्चे अपने माता पिता के पापों का परिणाम भुगतते हैं। इस विषय पर धर्मशास्त्रों में लिखा है कि एक या अधिक पुरुषों के साथ संबंध बनाने से व्यभिचारी स्त्री का गर्भ दूषित हो जाता है और इसका परिणाम उसके बच्चे पर पड़ता है। या तो उनके बच्चे नहीं होते, और अगर होते भी हैं तो ऐसे बच्चे जन्म के कुछ वर्षों बाद ही मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं या अपना पूरा जीवन पैतृक रोगों को लेकर बिताते हैं। माता पिता की पापमयी प्रवृत्ति का प्रभाव संतान पर निश्चित रूप से होता है। उस संतान में अनेक आसुरी दुर्गुण पाए जाते हैं। व्यभिचार से उत्पन्न हुई संतान को धर्म ग्रंथों में वर्ण संकर के अपमानजनक नाम से संबोधित किया है, इसलिए व्यभिचार को सर्वथा निंदनीय बताया गया है। दोस्तों, किसी को भी धोखा देना एक अपराध है, चाहे वह महिला हो या पुरुष।
दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि आपके शरीर पर मौजूद तिल आपके भाग्य के बारे में बहुत कुछ बताते हैं। केवल इतना ही नहीं, ये यहाँ तक बताते हैं कि आपका आने वाला समय सुख से बीतने वाला है या दुख से। स्त्रियों के संदर्भ में कई बार उनके शरीर पे मौजूद तिल ही बता देते हैं कि स्त्री अपने जीवन में कितना संघर्ष करेगी या फिर कितना अमीर होगी। दोस्तों, ये सारी बातें जो हम आपको बता रहे हैं समुद्र शास्त्र से ली गई हैं।
यह शास्त्र पौराणिक काल के ऋषि समुद्र द्वारा लिखा गया था, इसलिए इसका नाम समुद्र शास्त्र पड़ा। समुद्र शास्त्र में मानव शरीर पर मौजूद अंगों की संरचना और तिल के आधार पर विश्लेषण किया जाता है। इसी विश्लेषण के आधार पर यह शास्त्र किसी भी इंसान के व्यक्तित्व को सटीक बताने में सक्षम है। समुद्र शास्त्र में महिलाओं की तमाम ऐसी बातों का जिक्र किया गया है जिनसे इंसान की तरक्की और खुशियां सीधे तौर पर जुड़ी होती हैं। दोस्तों, स्त्रियों के शरीर के अलग अलग अंगों पर तिल होने का अर्थ भी अलग अलग होता है, जिसे इस वीडियो में बताया गया है। इस वीडियो को देखकर आप जान पाएंगे कि कामुक स्त्री के किस अंग पर तिल होता है और सौभाग्यशाली स्त्रियों की क्या पहचान है। दोस्तों, ऋषि समुद्र के अनुसार व्यक्ति के शरीर पर मौजूद तिल शुभ भी हो सकते हैं और अशुभ भी। तिल जिस स्थान पर होता है उससे तिल के शुभ और अशुभ परिणामों का पता लगाया जाता है। दोस्तों, महिलाओं के संदर्भ में इस विषय पर समुद्र शास्त्र में लिखा है कि किसी भी महिला की कमर पर तिल होना उसके अमीर होने का संकेत देता है। समुद्र शास्त्र के अनुसार ऐसी महिलाएं अपार धन, वैभव और ऐश्वर्य के साथ जीवन जीती हैं। इस तरह की स्त्रियां जिस क्षेत्र में जाती हैं खूब नाम और सफलता पाती हैं। दोस्तों, समुद्र शास्त्र में बताया गया है कि माथे पर तिल होना आत्मविश्वास और जीवन में सफलता को दर्शाता है। जिन भी महिलाओं के माथे पर तिल होता है वो अपने लिए सफलता का रास्ता खुद बनाने में सक्षम होती हैं, इसीलिए उन्हें जीवन में कभी भी हार का सामना नहीं करना पड़ता। माथे पर तिल वाली महिलाएं खुद अपना एक मुकाम हासिल करती हैं और जीवन में अत्यधिक संपत्ति और सुख सुविधाओं का लाभ उठाती हैं। परंतु दोस्तों, माथे पर बाईं तरफ तिल को समुद्र शास्त्र के अनुसार अच्छा नहीं माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि ऐसी महिला बस अपने बारे में सोचती है, यानी इन महिलाओं में स्वार्थ की भावना अधिक रहती है, जिससे परिवार के लोग कई बार इनको गलत समझते हैं और इन्हें अपमानित होना पड़ता है। दोस्तों, महिलाओं की दाईं बाजू उनके लिए काफी शुभ मानी गई है। कहते हैं कि महिलाओं की दाईं बाजू का तिल सुखी और वैभवशाली होने का सूचक है। कहा जाता है कि ऐसी महिलाओं को जिंदगी में किसी भी चीज की कोई कमी नहीं रहती। माना जाता है कि जिन महिलाओं की दाईं बाजू पर तिल होता है वह हर चीज को पाने की लालसा नहीं रखती और जो भी उनके पास होता है उसी में खुशी खुशी गुजर बसर करती हैं। जबकि जिन महिलाओं की बाईं बाजू पर तिल होता है वह अपने परिवार से काफी जुड़ाव रखती हैं, परिवार से ये बहुत ज्यादा प्यार करती हैं और सबका ख्याल रखती हैं।
समुद्र शास्त्र के अनुसार परिवार के लिए ये अपने दुख को भी भूल जाती हैं और इनके घर वाले इनसे काफी खुश रहते हैं। दोस्तों, धन, वैभव और ऐश्वर्य के साथ ही साथ धैर्य भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। समुद्र शास्त्र के अनुसार किसी स्त्री की गर्दन पर तिल होना धैर्य और बुद्धि का संकेत है। ऐसी महिलाएं बेहद बुद्धिमान होती हैं और अपने सपनों को पूरा करने के लिए जीवन में कड़ा परिश्रम करती हैं। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार गर्दन में तिल वाली महिलाएं न सिर्फ खुद के लिए बल्कि अपने परिवार के लिए भी काफी भाग्यशाली होती हैं और जिस घर में भी इनकी शादी होती है वहां कभी भी धन की कमी नहीं होती। दोस्तों, अगर किसी महिला की आंख पर तिल हो तो वह स्वभाव से बेहद ही शांत और बुद्धिमान होती है। इन महिलाओं पर उनके आसपास के लोग बेहद विश्वास करते हैं और इनके पास धन की कभी कमी नहीं होती। इनका विवाह भी हमेशा संपन्न परिवार में ही होता है। जिन स्त्रियों की आंखों पर तिल होता है उन्हें हर कार्य में सफलता मिलती है, फिर चाहे वो नौकरी हो या फिर व्यापार। इसीलिए इन्हें सबसे भाग्यशाली माना गया है। दोस्तों, समुद्र शास्त्र के अनुसार महिलाओं के कंधे पर तिल होना धन की अधिकता को दर्शाता है। जिन भी महिलाओं के कंधे पर तिल होता है वो अपने जीवन में सभी प्रकार के ऐशो आराम प्राप्त करती हैं। ऐसी महिलाएं वाणी से मधुर और संयमी भी होती हैं। ऐसी महिलाएं अपने लिए ऐसे जीवन साथी को चुनती हैं जो देखने में भी खास हो और साथ ही बुद्धिमान भी। परंतु दोस्तों, अगर किसी महिला के कंधे के नीचे तिल हो तो समुद्र शास्त्र के अनुसार इसे शुभ नहीं माना जाता है। ऐसी स्त्रियों को जीवन में बहुत संघर्ष करना पड़ता है। छोटी से छोटी सफलता हासिल करने के लिए भी इन्हें बेहद संघर्ष करना होता है। पीठ पर तिल होने पर स्त्री थोड़ा आलसी भी हो सकती है। ऐसी स्त्रियां काम को टालने वाली और आराम पसंद होती हैं। समुद्र शास्त्र के अनुसार जिन महिलाओं के होठों के नीचे तिल होता है वो बहुत ही मेहनती होती हैं और इन्हें इनकी परिश्रम का नतीजा भी अच्छा मिलता है। ये अपने प्रयासों में हमेशा सफलता पाती हैं। वहीं जिन महिलाओं के ऊपरी होंठ पर तिल हो तो वो न सिर्फ पुरुषों के बीच आकर्षण का केंद्र बनती हैं, बल्कि उन्हें कभी भी धन की कमी नहीं होती। साथ ही ऐसी महिलाओं की शादी दिलदार व्यक्ति से ही होती है। परंतु होंठ पर तिल होना एक चिंता का विषय भी है। यदि किसी महिला के होंठ पर तिल हो तो उन्हें अपनी सेहत को लेकर सचेत रहने की जरूरत है। समुद्र शास्त्र के अनुसार ऐसी स्त्रियों को मोटापा और स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। वैसे होठों पर तिल का होना उनकी कामुक प्रवृत्ति को भी दर्शाता है, ऐसा समुद्र शास्त्र में बताया गया है। किसी महिला की ठुड्डी पर तिल होना भी बहुत शुभ माना गया है।
मान्यता है कि ऐसी महिलाओं के जीवन में कभी किसी चीज की कमी नहीं होती और वे आराम से अपना जीवन जीती हैं। सबसे खास बात यह है कि ऐसी महिलाओं को जीवन में कभी संघर्ष नहीं करना पड़ता। अगर किसी महिला के दाएं गाल पर तिल होता है तो वह बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसे लोगों पर हमेशा मां लक्ष्मी की कृपा रहती है। माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होने की वजह से इन्हें जीवन में कभी भी पैसों की तंगी का सामना नहीं करना पड़ता। वहीं अगर किसी व्यक्ति के बाएं गाल में तिल हो तो समुद्र शास्त्र के अनुसार यह उनके जीवन में आर्थिक परेशानी का संकेत है। कई लोगों के पैरों में भी तिल बना होता है। इस तिल का मतलब होता है कि ऐसे लोग किसी एक जगह पर टिककर नहीं रह पाते। ऐसे लोग घुमक्कड़ होते हैं और कहीं पर ज्यादा समय तक नहीं रुकते और मनमौजी स्वभाव के होते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको महिलाओं के किस अंग पर तिल होने का क्या अर्थ होता है इसका पता चल गया होगा। अगर ये बातें आपको समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने बंधु बांधवों को शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल वैदिक ज्ञान संगम को सब्सक्राइब करें। सर्वे शुभं भवतु। आइए मिलते हैं अगली वीडियो में।